जय हिंद दोस्तों, वेलकम है आपका Vijaypath Education Palampur में। आज की आपके लिए स्पेशल वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूँ, जिसमें हम बात करेंगे army technical, nursing assistant, SSR और डबल ए के लिए फिजिक्स के बारे में। सो फर्स्ट क्लास आपके लिए आज ये रहने वाली है सबसे शानदार कॉन्सेप्ट के साथ। आज हम आपकी फिजिक्स स्टार्ट कर रहे हैं। सो सबसे पहला चैप्टर जो है वो रहेगा आपका साउंड, और इस वीडियो में आपको जो है वो डिस्क्रिप्शन के साथ जो है वो मैं आपको समझाऊंगा। जल्दी ही इसका नेक्स्ट पार्ट मैं आपके लिए लिए लेके आऊँगा, जिसमें मैं आपको साउंड के डायरेक्ट एमसीक्यू वाइज जो है आपकी क्विक रिवीजन मैं आपको करवाऊंगा। सो आपको वीडियो अच्छी लगे तो Vijaypath Defence Education चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। सो जल्दी ही स्टार्ट करते हैं आपकी वीडियो। आप हमारे whatsapp Group के साथ जुड़ सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, जहां पे आपको इसकी पीडीएफ जो है वो प्रोवाइड करवाई जाएगी। सो, सबसे पहले साउंड के बारे में समझते हैं। जो साउंड है, a kind of sensation received by our ear and perceived by our brain. Sound is produced by vibrating object. तो आपके लिए साउंड जो है वो क्या चीज़ है? ये एक जो है ये एक सेंसेशन पावर है जो कि हमारा ब्रेन जो है वो कैप्चर करता है और हमारे कान जो हैं वो उसको सुनते हैं। और साउंड जो है वो कहाँ से उसकी प्रोडक्शन होती है? तो कोई भी वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट जो है वहाँ से साउंड की जो है वो प्रोडक्शन होती है। तो इम्पोर्टेंट है आपके लिए कि साउंड की प्रोडक्शन कहाँ से होती है, तो कोई भी वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट होगा वहाँ से साउंड की प्रोडक्शन होगी। तो किसी भी चीज़ को अगर हम स्ट्राइक करते हैं तो वहाँ पे वाइब्रेशन होती है और ये वेव जो है इस वे में ट्रैवल करती है। तो वैसे हमारे ये साउंड वेव जो है वो वहाँ से प्रोड्यूस होती है। उसके बाद बात करते हैं इसके मुख्य दो टाइप्स के बारे में, या फिर इसकी दो मेन जो इसके साउंड की करैक्टरिस्टिक्स के बारे में। तो सबसे पहले है हमारे पास म्यूज़िकल साउंड और उसके बाद आता है नॉइज़। तो म्यूज़िकल साउंड क्या चीज़ है? तो sound which produce a pleasant effect on the ear. जो सबसे अच्छी हमारे लिए जो साउंड रहती है हमारे कानों के लिए, उसे जो है म्यूज़िकल साउंड कहा जाता है। और नॉइज़ जो है एक ऐसी साउंड जो हमारे कानों के लिए अनप्लीजेंट है, या फिर जेरिंग उसको बोलते हैं। तो अनप्लीजेंट इफ़ेक्ट अगर हमारे कान के लिए कोई साउंड डालती है तो उसको नॉइज़ कहा जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे बात करता हूँ, हम कोई भी यहाँ पे म्यूज़िक अगर सुनते हैं तो म्यूज़िक जो है वो हमारे लिए एक म्यूज़िकल साउंड है, काफ़ी सॉफ्ट साउंड है। और अगर जैसे हॉर्न की आवाज़ है या भारी ट्रैफिक में जो जितने भी हॉर्न है, मशीन की आवाज़ है, उसको हम नॉइज़ के नाम से जानते हैं। लेकिन आपके लिए मैं यहाँ पे बता दूँ कि जो हमारा म्यूजिक है वो भी कुछ टाइम के बाद जो है वो नॉइज़ में चेंज हो जाता है, जब ये हमारे कानों के लिए काफ़ी दुखद होने लग पड़ता है। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम गाने सुनते हैं तो एक डेढ़ घंटा तक हम कंटिन्यू जो हैं वो गाने गाने जो हैं वो सुन सकते हैं, लेकिन बाद में वही गाने हमारे लिए क्या बन जाते हैं, अनप्लीजेंट बन जाते हैं, इसलिए वो म्यूज़िकल साउंड जो है वो हमारी नॉइस में चेंज हो जाती है। नेक्स्ट बात करते हैं इसकी प्रोडक्शन के बारे में। तो मैंने अभी आपको बताया था कि साउंड की प्रोडक्शन जो होती है वो होती है वाइब्रेशन ऑफ ऑब्जेक्ट से। Vibration is the rapid and and fro motion of an object, जो कि कंटिन्यू मोशन में जो है वो ट्रैवल करती रहती है वाइब्रेशन, उसी से ही जो है वो साउंड की प्रोडक्शन होती है। तो vibration vibrating object are the source of all sound. Irregular vibration, uh, vibration produce noise, regular control vibration and produce mu-, uh, music, all sound in a combination of pure frequency. तो जितनी भी फ्रीक्वेंसी के कम्बिनेशन बनते हैं वहाँ से जो भी वाइब्रेशन निकलती है वहाँ से हमारी प्रोडक्शन होती है साउंड की। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे बताया है a stretch rubber band when plucked vibrate, vibrates and produce sound. जब भी हम किसी रबड़ बैंड को किसी के साथ स्ट्रेच करते हैं, स्ट्राइक करते हैं या फिर छोड़ते हैं, तो वहाँ से जो है वो हल्की सी वाइब्रेशन प्रोड्यूस होती है और उसी वाइब्रेशन से जो है वो साउंड की प्रोडक्शन होती है। नेक्स्ट वन है propagation of sound. Most important है आपके लिए कि प्रोपेगेशन ऑफ साउंड क्या होता है। तो जो भी साउंड जहाँ पे उसकी प्रोडक्शन हो रही है, जैसे मैंने आ, किसी चीज़ को स्ट्राइक किया, आ, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने एक चम्मच को नीचे फेंका, तो वहाँ से क्या हुआ, मेरे को आवाज़ आई उस चम्मच के गिरने की। तो उस चम्मच का क्या हुआ, जब वो उस फर्श के साथ, हमारे फ्लोर के साथ स्ट्राइक हुआ, तो वहाँ पे क्या चीज़ हुई, वाइब्रेशन प्रोडक्ट प्रोड्यूस हुई, और उस वाइब्रेशन ने जो है वो कंटिन्यू फॉर्म में ट्रैवल करती रहेगी और उस वजह से जब हमारे कानों में पहुँचेगी तो हमें उसकी साउंड सुनाई देगी। लेकिन जो जहाँ पे हमारे कानों तक ये पहुँची है तो उसके बीच में क्या चीज़ होनी चाहिए, उसके बीच में एक मीडियम होना चाहिए। तो इम्पोर्टेंट है कि प्रोपेगेशन ऑफ साउंड के लिए जो है वो हमारे पास एक मीडियम होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मीडियम एक ऐसा ऑब्जेक्ट है जो उस साउंड को एक स्थान से जो है वो दूसरे स्थान तक उसको पहुंचाता है। When an object vibrate, the particle around the medium vibrate. Medium होना कंपलसरी है। The particle in contact with the vibrating object is first displaced from equilibrium position. The disturbance produced by the vibrating body travels through the medium, but the particles do not move for, uh, forward themselves. तो जो अभी मैंने आपको बात बताई बिल्कुल सेम बात यहाँ पे लिखी गई है। वेव के अंदर जो है जितनी भी हमारी डिस्टर्बेंस होती है उसको ट्रैवल करने के लिए जो है वो एक मीडियम की एक मीडियम का होना जो है वो सबसे ज़रूरी होता है। So sound is considered as wave, तो हम साउंड को जो है वो एक वेव का नाम भी वहाँ पे दे सकते हैं। Sound wave requires medium for transmission, sound waves are called mechanical wave. Important line यहाँ पे लिखी गई है कि जो साउंड वेव है वो एक मीडियम रिक्वायर करती है अपने ट्रांसमिशन के लिए, एक पोजीशन से दूसरी पोजीशन में जाने के लिए उसको मीडियम की ज़रूरत होती है और इसी के कारण उस साउंड वेव को जो है वो मैकेनिकल वेव भी कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है, when a vibrating object moves forward it pushes and compress the air in front of forming a region of high pressure is called compression. Important है, कंप्रेशन रेयरफैक्शन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जब भी हमारी साउंड जो है वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट आगे मूव करता है फॉरवर्ड की तरफ तो वो पुश करता है और हमारी एयर को कंप्रेस करता है हाई प्रेशर के साथ, तो उसी चीज़ को कंप्रेशन बोला जाता है। लेकिन जब यही चीज़ हमारी जो है लो प्रेशर के साथ बैकवर्ड में होती है तो उसी चीज़ को जो है वो रेयरफैक्शन का नाम दे दिया जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं लॉन्गिट्यूडनल वेव और ट्रांसवर्स वेव की। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, साउंड से रिलेटेड एक क्वेश्चन यहाँ से आपके लिए बनता है। सो लॉन्गिट्यूडनल वेव जो हैं vibration, vibration direction, direction parallel to wave propagation direction particle in medium move closer together further apart. जो भी हमारी लॉन्गिट्यूडनल वेव्स हैं वो वाइब्रेशन के साथ साथ उसी डायरेक्शन में वो ट्रैवल करती हैं, मतलब पैरेलल डायरेक्शन में वो भी ट्रैवल करती है, उसका जो प्रोपेगेशन है वो भी उसके पैरेलल डायरेक्शन में होता है, तो उन वेव्स को जो है वो लॉन्गिट्यूडनल वेव कहा जाता है। लेकिन जब वो वाइब्रेशन जो हैं वो उस वेव के प्रोपेगेशन के परपेंडिकुलर चली जाती हैं तब उन वेव्स को ट्रांसवर्स वेव कहा जाता है। सो साउंड वेव जो है वो हमारी एक, साउंड वेव जो है वो हमारी एक लॉन्गिट्यूडनल वेव है और ट्रांसवर्स वेव में जो है वो हमारे पास आती है लाइट वेव। इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान में रखना है। और यहाँ पे इसके एग्जाम्पल भी बताए गए हैं, लॉन्गिट्यूडनल में बताया गया है साउंड वेव्स, तो साउंड वेव जो है ये हमारी एक लॉन्गिट्यूडनल वेव होती है। और गैसेस और लिक्विड के केस में जो है वो हमारी सपोर्ट ओनली लॉन्गिट्यूडनल वेव, जितने भी हमारे मीडियम हैं गैसेस या लिक्विड वो हमारे सारे लॉन्गिट्यूडनल वेव के अकॉर्डिंग वर्क करते हैं। और सॉलिड की यहाँ पे बात करें तो सॉलिड बोथ लॉन्गिट्यूडनल और ट्रांसवर्स दोनों मीडियम को ही वो रिक्वायर करते हैं, दोनों को ही वो सपोर्ट करते हैं। Sound wave require medium for transmission. अभी मैंने आपको बताया कि जब भी किसी सॉलिड से आवाज़ निकलती है, साउंड निकलती है, तो उसको ट्रैवल करने के लिए जो है वो एक मीडियम का होना सबसे ज़रूरी है। अब वो हमारा मीडियम सॉलिड की फॉर्म में भी हो सकता है, गैसेस की फॉर्म में भी, या फिर वो लिक्विड की फॉर्म में भी हो सकता है। नेक्स्ट इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात करेंगे, जैसे कि फर्स्ट वन हमारे पास फ्रिक्वेंसी है, वेवलेंथ है, time period, amplitude, intensity, speed, direction, उसके बाद है परसेप्शन ऑफ साउंड। नेक्स्ट इसका इंपॉर्टेंट यहाँ पे लाइन बताई गई है, for human hearing is limited to frequencies between twenty hertz to twenty thousand hertz with the upper limit generally decrease with age. यहाँ पे आपके लिए बताया गया है कि जो ह्यूमंस बीइंग होते हैं, जो मानव होते हैं, उनकी जो सुनने की क्षमता है वो 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज या फिर बीस हज़ार हर्ट्ज तक वो रहती है। लेकिन जब भी जैसे जैसे एज जो है वो इंक्रीज़ करती है तो उसकी लिमिट जो है वो डिक्रीज़ कर जाती है। तो इसकी जो अपर लिमिट है मतलब 20 किलो हर्ट्ज से वो हल्का सा नीचे आने लग पड़ती है। तो यहाँ से आपके लिए क्वेश्चन जो है वो बन सकता है। आगे इसकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले नंबर पे आता है amplitude. The maximum distance of a vibration vibrating और swinging object from its position of rest, the amplitude of sound wave is the highest height of the crest और trough. The SI unit is same as the density और प्रेशर। इसको समझाने से पहले मैं आपको जो है वो सबसे पहले फिगर के अकॉर्डिंग मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। सबसे पहले जैसे ये आपके पास डायग्राम है, तो यहाँ पे जो है ये एक आपकी वेव जो है वो ट्रैवल कर रही है। जैसे आपके पास ये जो है ये एक वेव ट्रैवल कर रही है, इस वे में ये ट्रैवल कर रही है। अब यहाँ से ये सबसे पहले ऊपर जाएगी, फिर ये नीचे आएगी, सबसे पहले ऊपर गई फिर नीचे आई। अब यहाँ पे क्या किया, यहाँ से लेके यहाँ तक जो इसकी एक मैक्सिमम अटेन हाइट आ गई। जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एक सिंपल सी ड्रॉ करता हूँ, जैसे यहाँ से ये ऊपर जाएगी फिर नीचे आएगी। अब यहाँ से इस पॉइंट से लेके यहाँ तक जो है इसकी जो मैक्सिमम हाइट है, ये वाली हाइट, इस वाली चीज़ को जो है वो बोला जाता है एम्पलीट्यूड। ये आपको यहाँ पे बताया भी गया, शो भी किया गया है कि एम्पलीट्यूड क्या चीज़ है। यहाँ से जो मैक्सिमम इसकी हाइट है इसको एम्पलीट्यूड बोला जाता है। जो हमारा एक साइकिल जब कंप्लीट होता है, जब हमारा एक साइकिल यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है पॉजिटिव और नेगेटिव, जैसे यहाँ से चली यहाँ पे आ गई, एक पॉजिटिव कंप्लीट हो गया, एक नेगेटिव कंप्लीट हो गया, तब उस केस में जो है ये एक हमारा कंप्लीट साइकिल यहाँ पे कंप्लीट होता है, ऑसिलेशन कंप्लीट होता है, तब उस चीज़ को जो है जैसे वन साइकिल यहाँ पे लिखा है कंप्लीट, उस चीज़ को यहाँ पे फ्रीक्वेंसी का नाम बोला जाता है। ये जो ऊपर हमारे मैक्सिमा निकल के आते हैं, जो मैक्सिमम हाइट पे हैं, इनको पीक का नाम बोला जाता है। और दो पीक के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसको वेवलेंथ का नाम दिया जाता है। तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, बिल्कुल इजी वे में मैंने आपको यहाँ पे बताया है। आगे इसकी कुछ डेफिनेशन की बात करते हैं। तो एम्पलीट्यूड के बारे में मैंने आपको बता दिया, जो इसकी मैक्सिमम हाइट होती है उसी को ही एम्पलीट्यूड बोला जाता है। और इसके एसआई यूनिट तो वैसे मीटर में काउंट करते हैं, लेकिन इसके एसआई यूनिट कई बार डेंसिटी और प्रेशर के जो यूनिट होते हैं उसके इक्वल भी माने जाते हैं। नेक्स्ट है टाइम पीरियड।
इजी वे में आपको मैं यहाँ पे बताता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे मेरे पास कोई एक वेव है, ये यहाँ पे ट्रैवल कर रही है ऐसे करके, तो इस वेव को यहाँ से पूरा होने में कितना टाइम लगेगा, एक ऑसिलेशन कंप्लीट करने में कितना टाइम लगेगा। यहाँ पे लिखा गया है the time taken by vibrating particle to complete one oscillation. एक कंप्लीट साइकिल होने में कितना उसको टाइम लगेगा, कितना समय लगेगा, उसी टाइम को जो है वो टाइम पीरियड के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ के बारे में। ये दोनों बातें मैंने आपको बता दी हैं। जैसे ये मेरे पास कोई एक वेव है, अब यहाँ से लेके यहाँ तक एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव साइकिल जब ये कंप्लीट कर लेगी तो उस चीज़ को नंबर ऑफ़ वाइब्रेशन, जो इसने वाइब्रेशन कंप्लीट की है, यहाँ पे एक ऑसिलेशन कंप्लीट की है per unit time, per unit time के अकॉर्डिंग तो उसको फ्रीक्वेंसी बोला जाता है और फ्रीक्वेंसी के यूनिट होते हैं हर्ट्स। आपको साथ साथ में इंपॉर्टेंट पॉइंट के नोट्स आपको बताते चलना है। लास्ट में आपके लिए जो है वो की फैक्ट भी मैं आपके लिए बताऊंगा, जिसमें थर्टी प्लस आपके मोस्ट इम्पोर्टेंट जो वन लाइनर आपके लिए नोट्स या फिर पॉइंट जो आपके लिए रहेंगे। उसके बाद जो है वेवलेंथ की बात करते हैं तो वेवलेंथ क्या होती है, जो मैक्सिमम पीक हमारे पास यहाँ पे आती है, जैसे यहाँ से लेके यहाँ तक के बीच का जो डिस्टेंस आएगा उसको जो है वो वेवलेंथ बोला जाता है। यहाँ पे एक लाइन बताई गई है, the amplitude is high is how high the crest are. ये डिपेंड करता है कि कितना हाई हमारा एम्पलीट्यूड जाता है। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो आपस में इंटर लिंक्ड रहती हैं। उसके बाद करेक्टरिस्टिक्स ऑफ साउंड के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले नंबर पे आता है लाउडनेस। लाउडनेस आप इजीली समझ सकते हैं कि जितनी ज़्यादा लाउड साउंड होगी तो उसी को ही लाउडनेस बोला जाएगा। तो मतलब मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ कि किसी वेव का अगर मैं एम्पलीट्यूड इंक्रीज़ करता हूँ तो उसका जो लाउडनेस है वो भी क्या हो जाएगी, इंक्रीज़ हो जाएगी। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ क्या होती है कि जब भी हम किसी साउंड का एम्पलीट्यूड या फिर उसकी लाउडनेस को इंक्रीज़ करते हैं तो उसकी साउंड जो है वो कुछ हद तक फेंट हो जाती है, मतलब कि फट जाती है, उसकी उतनी क्लियर साउंड जो है वो नहीं रहती है। आप प्रैक्टिकली भी इसको आ, कर सकते हैं। जैसे हम अगर हमने एयरफोन लगाए होते हैं हाई साउंड के अगर उस उस पर सुने तो कई बार उसकी जो साउंड है वो फटी फटी सी आती है। या फिर जैसे कंप्यूटर या लैपटॉप के ऊपर जो भी हमारे आ, मीडिया प्लेयर्स होते हैं अगर उस पर ऊपर हाई अगर साउंड कर दें किसी गाने की तो वो जो गाना है वो काफ़ी हद तक कुछ फटा फटा सा जो है वो हमें सुनाई देता है। तो उसकी अगर लाउडनेस इंक्रीज़ करेंगे तो एम्पलीट्यूड भी उसका इंक्रीज़ कर जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं पिच के बारे में। तो एक इसकी साउंड की ही करेक्टरिस्टिक्स है जो हमें श्रिलनेस और सॉफ्ट साउंड के बारे में बताती है। श्रिल या फिर सॉफ्ट साउंड के बारे में बताती है। जैसे आपको पता होगा लड़कियों की आवाज़ जो है कुछ हद तक जैसे तीखी जैसी आवाज़ लगती है, लड़कों की आवाज़ जो है वो भारी जैसी लगती है। तो ये प्रॉपर्टी जो है ये साउंड की कौन सी करेक्टरिस्टिक्स आती है, ये आती है उसकी पिच, जो हमें उसकी श्रिलनेस और सॉफ्टनेस के बारे में हमें बताती है। तो पिच जो है वो डायरेक्टली डिपेंड करती है फ्रिक्वेंसी के ऊपर। अगर फ्रिक्वेंसी हाई होगी तो उसकी पिच भी हमारी हाई ही रहेगी। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट वन आता है most important which is known as quality. Quality को हम एक अनदर नेम से भी जानते हैं, विच इज़ कॉल्ड टिम्बर। मैं यहाँ पे लिख देता T I M B R E, timbre. Quality को जो है वो हम टिम्बर के नाम से भी यहाँ पे जानते हैं। क्वालिटी क्या चीज़ है आप यहाँ पे इजी वे में समझ ही गए होंगे। क्वालिटी एक ऐसी चीज़ है जो साउंड की सॉफ्टनेस या हार्डनेस के बारे में हमें जो है वो बताता है, मतलब कि उसकी क्वालिटी कैसी है, क्लियर है या फटी फटी सी उसकी साउंड है। तो जैसे भी कोई हम अगर हमारे पास म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट हैं तो उसकी जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी रहती है, क्योंकि कई बार जब भी हम हेडफोन लेते हैं, ईयरफोन लेते हैं, तो सबसे पहले हम उसकी लाउडनेस पिच को छोड़ के जो है वो सबसे पहले उसकी क्वालिटी की बात करते हैं। क्वालिटी का मतलब है कि वो जो साउंड हम सुन रहे हैं उसकी क्वालिटी कैसी है। इंपॉर्टेंट पॉइंट ये था कि क्वालिटी को अनदर नेम के नाम से हम क्या जानते हैं, तो which is known as timbre. Next बात करते हैं कुछ इसके की फैक्ट के बारे में। लास्ट में आपको मैं एक बार फिर से की फैक्ट की क्विक रिवीजन करवाऊंगा कुछ अनदर की फैक्ट के साथ। सो, सबसे पहले है in human being the vibration of the vocal cord produce sound. तो ह्यूमन बीइंग में जो है जो भी हम बोलते हैं गले से जो साउंड निकलती है वो कहाँ से आती है, वोकल कॉर्ड से प्रोड्यूस होती है। Sound travels through a medium, gas, liquid और solid, it can not travel in vacuum. Sound जो है वो हमारे मीडियम में ट्रैवल करती है, उसको एक मीडियम होना चाहिए ट्रैवल करने में के लिए, गैस, लिक्विड या सॉलिड। और जो हमारा एक मीडियम हम उसको काउंट करते हैं, वैसे तो लाइट के चैप्टर में वैक्यूम जो है इज़ आल्सो अ मीडियम, क्योंकि लाइट जो है वो वैक्यूम में ट्रैवल कर जाती है। कई बार क्वेश्चन आपका बनता है कि वैक्यूम जो है वो हमारा मीडियम नहीं है, बट ऐसा नहीं है, वैक्यूम को भी हम मीडियम में ही काउंट करते हैं। इसका परफेक्ट जो आपका आंसर रहता है वो इस केस में, क्योंकि लाइट जो है उसको भी ट्रैवल करने के लिए मीडियम होना चाहिए, बट लाइट हमारी वैक्यूम में ट्रैवल कर जाती है, तो उसी वे से वैक्यूम को भी एक मीडियम का ही नाम दिया जाता है। बट साउंड जो है वो वैक्यूम में ट्रैवल नहीं करती है, इसीलिए जब भी हम मून या स्पेस की अगर बात करते हैं तो वहाँ पे एक दूसरे को साउंड नहीं सुनाई देती है। नेक्स्ट आता है the ear drums Sense the vibration of sound it sends to signal to brain, the process is called hearing. जो भी हम कान की मशीन लगाते हैं वो क्या काम करता है, वो उन वाइब्रेशन को कलेक्ट करता है और हमें, अ, हमारे जो है वो ब्रेन पे वो भेजता है और इस प्रोसेस को जो है वो हियरिंग बोलते हैं। और जो कानों में हम, अ, मशीन लगाते हैं उसको हियरिंग एड के नाम से हम जानते हैं। नेक्स्ट है the number of oscillation of vibration per second is called frequency of oscillation. तो अभी आपको बताया कि फ्रीक्वेंसी क्या चीज़ है, number of complete cycle per unit time is known as frequency. Next one है the frequency is expressed in hertz. Frequency के यूनिट जो हैं वो हर्ट्स होते हैं। Larger the amplitude loud the sound. अभी आपको बताया कि जितनी ज़्यादा लाउडनेस होगी उसका एम्पलीट्यूड उतना ही इंक्रीज करेगा। नेक्स्ट वन है higher the frequency of vibration higher the pitch. अभी मैंने आपको बताया कि अगर पिच हाई होगी तो फ्रीक्वेंसी हाई होगी और इसकी एक ऐसी प्रॉपर्टी है जो उसकी श्रिलनेस या फिर सॉफ्टनेस के बारे में हमें बताता है। नेक्स्ट है unpleasant sound are called noise. जो हमारे कानों के लिए अच्छी नहीं है उसको नॉइस कहा जाता है। नेक्स्ट है एक्सेसिव और unwanted sound lead to noise pollution. Noise pollution में pose health problem for human being. तो काफ़ी अच्छी लाइन यहाँ पे बोली गई है कि नॉइस पोल्यूशन से जो है वो हमारी हेल्थ के ऊपर काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। सो नेक्स्ट है attempts should be made to minimise noise pollution. Next one है a plantation on the road side and elsewhere can reduce noise pollution. Plantation हमें करनी चाहिए रोड के साइड में। इसका रीज़न ये है क्योंकि कई बार जो है, अ, जो हमारे रोड साइड के ऊपर प्लांटेशन है उसके ज़्यादा सबसे ज़्यादा फ़ायदा है। सबसे पहले तो ऑक्सीजन की हमें जो मात्रा है वो प्रॉपर वे से रहेगी और जो भी पोल्यूशन है उसका वो कंट्रोल हो जाएगा, एयर पोल्यूशन वहाँ से कंट्रोल हो जाएगा और साथ में नॉइज़ पोल्यूशन जो है वो भी हमारा वहाँ से एब्जॉर्ब हो जाएगा। तो उस वजह से नॉइज़ पोल्यूशन में कुछ हद तक कमी आएगी। Vibration repeat back and forth motion. Vibration जो है वो काफ़ी टाइम जो है वो रिपीट अपने आप को रिपीट एंड रिपीट करती रहती है। पीरियोडिक मोशन क्या है? एक ऐसा मोशन जो अपने आप को रिपीट करता रहे। मैकेनिकल वेव जो है required medium for propagation. Mechanical wave एक ऐसी वेव है जो अपने आप को प्रोपेगेट करने के लिए जो है उसको एक मीडियम की ज़रूरत पड़ती है और साउंड वेव जो है वो भी हमारी एक मैकेनिकल वेव का एग्जाम्पल है। Wave move through medium but medium remains in place. Wave जो है वो अपने मीडियम में रहती है लेकिन मीडियम जो है वो कई बार हमारा किसी न किसी प्लेस पे जो है वो चेंज हो जाता है। सो, उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करते हैं।
काफ़ी सारे हमारे इसके साउंड के चैप्टर के इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सो आज मैं आपका पूरा का पूरा साउंड चैप्टर जो है डिस्क्रिप्शन के साथ मैं आपको करवा दूंगा और नेक्स्ट वीडियो में जो है वो इसके थर्टी प्लस या फोर्टी प्लस मैं आपके लिए बाईलैंग्वेज हिंदी इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेजेस में मैं इसके एमसीक्यूज़ आपके लिए लेके आऊँगा। जल्दी ही चैप्टर टू भी मैं आपके लिए इसका लेके आने वाला हूँ। सो कंप्लीट फिजिक्स में आपके लिए Army Technical और नर्सिंग असिस्टेंट के लिए मैं आपको करवाऊंगा। सो रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड के बारे में बात करते हैं। Sound gets reflected at the surface of a solid और liquid and follows the law of reflection. आपको पता है कि साउंड जो है वो गूंजती है, मतलब गूंजती तब है जब वो साउंड एक पोजीशन से स्ट्राइक करके वो वापस आती है, तो उसी चीज़ को जो है वो रिफ्लेक्शन बोला जाता है। इसके मेनली दो रूल्स होते हैं। पहला रूल है, आपने सबने पढ़ा है, the angle of incidence is equal to angle of reflection, that means angle I is equal to angle R, ये आपको पता है। दूसरा काफ़ी ईजी इसका लो है, the incident ray, the reflected ray and the normal at lie all in the same plane. आपको पता है कि यहाँ से बीच में मेरा नॉर्मल है, इंसिडेंट रे, नॉर्मल और जो मेरा रिफ्लेक्टेड रे है, ये तीनों के तीनों सेम प्लेन में जो है वो लाई करते हैं, तो इसको जो है वो रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड के लोज कहा जाता है। नेक्स्ट सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है आपका इको, और उसके बाद आएगा आपका रेब्रिवेशन। तो इको जो है वो मैं आपको इसके बारे में कंप्लीट यहाँ से रीड करके नहीं बताऊंगा, डायरेक्ट मैं आपको यहाँ पे इको के बारे में बताऊंगा। सो इको जो है वो कहाँ पे आती है? इको आपकी आ, किसी लंबी बिल्डिंग में आ सकती है, किसी बड़ी बिल्डिंग में आ सकती है। ज़्यादातर इको जो है वो माउंटेन्स में आती है। अब इको क्या है? जब किसी साउंड को हम बोलते हैं, जैसे मान लीजिए मैंने पहाड़ों पे किसी का नाम लिया ज़ोर से और उसकी आवाज़ जो है वो बार बार वहाँ पे गूंजेगी, उस नाम की जो साउंड है वो बार बार वहाँ पे गूंजेगी। अब हुआ क्या, मैंने उस पहाड़ पे, मान लीजिए मैं यहाँ पे खड़ा हूँ और ये कोई पहाड़ है, तो मैंने यहाँ से साउंड बोली इस डायरेक्शन में और मैंने किसी का नाम बोला जैसे राम, तो ये आवाज़ जो है वो मेरे को बार बार गूंजती दिखाई सुनाई देगी, राम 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 ऐसे करके। तो ये जो है इस इफ़ेक्ट को जो है हम जानते हैं इको। तो इको और रेब्रिवेशन दोनों ही सिमिलर चीज़ हैं, लेकिन इको रेब्रिवेशन में एक हल्का सा डिफरेंस आता है, वो ये है कि इको को होने के लिए मिनिमम 17.2 मीटर का डिस्टेंस होना जो है वो कंपलसरी है। इको वहीं पे होगी, इसीलिए मैंने आपको बोला बड़ी सी बिल्डिंग, बड़ी सी बिल्डिंग मतलब कि बंद कमरे में भी अगर हम ज़ोर से बोलें या खाली कोई मकान है उसमें भी ज़ोर से बोलें तो उसमें भी हमारी इको होती है, लेकिन उसको इको नहीं बोला जाता, ले उसको उस टाइम पे रेब्रिवेशन का नाम दिया जाता है। <clears throat> आपको ध्यान में रखना है कि जो हमारी इको होती है इको जो है उसको होने के लिए मिनिमम मिनिमम डिस्टेंस 17.2 मीटर का डिस्टेंस होना चाहिए। लेकिन जब यही सेम टू सेम चीज़ हमारी बंद कमरे के अंदर या छोटे से घर के अंदर हो तो उस इको को जो है वो रेब्रिवेशन बोला जाता है। इंपॉर्टेंट है। और उसके आगे यहाँ पे एक लाइन बताई गई है, to hear an echo clearly the time interval between the original sound and the echo must be at least 0.1 second. अगर आपने इको को बिल्कुल क्लियरली अगर आपने सुनना है तो ओरिजिनल साउंड और इको की जो साउंड है उसमें 0.1 सेकंड का जो है वो हल्का सा डिफरेंस यहाँ पे रहता है। उसके बाद आता है the speed of sound in air is 344 metre per second. यहाँ पे स्पीड ऑफ साउंड जो है वो आपकी रहेगी 344 मीटर पर सेकंड। इंपॉर्टेंट लाइन है, 344 के साथ साथ हम इसको कई बार 330 या 332 भी इसको काउंट करते हैं। यहाँ पे मैंने इसलिए बताया है 332 जो है वो आपकी रहती है ज़ीरो डिग्री सेल्सियस के ऊपर। ज़ीरो डिग्री सेल्सियस के ऊपर जो आपकी साउंड रहती है इस टेम्परेचर के ऊपर वो आपकी 332 रहती है। लेकिन जैसे ही अगर हमारा टेम्परेचर इंक्रीज़ करता है ज़ीरो से वो अगर वन डिग्री सेंटीग्रेड तक इंक्रीज़ करता है तो हमारे साउंड में ज़ीरो पॉइंट सिक्स टू की इंक्रीजिंग होती है। तो मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि अगर मेरा टेम्परेचर इंक्रीज़ करेगा तो मेरी साउंड की स्पीड भी इंक्रीज़ करेगी। इंपॉर्टेंट है आपके लिए, आपको ये बात बिल्कुल ध्यान में रखनी है। अब इको को जब मैंने आपको यहाँ पे बताया तो मैंने 17.2 मीटर बताया, लेकिन न्यूमेरिकल के अकॉर्डिंग जो है इसका जो सोल्यूशन निकल के आता है वो आता है 34.4 मीटर। अब 34.4 मीटर का हमने हाफ इसलिए लिया है क्योंकि जैसे मैं यहाँ पे खड़ा था, यहाँ पे माउंटेन थे, तो मैंने यहाँ से साउंड लगाई और ये साउंड जो है वो वापस फिर यहाँ पे आएगी। तो साउंड ये जब वापस आएगी तब उस केस में जो है ये साउंड रिफ्लेक्ट होके जब वापस आती है तो इसका एक डिस्टेंस जो है हम इसका हाफ कर देते हैं, तो 34.4 का जो हाफ है वो है हमारा 17.2 which is the minimum distance for echo. उसके बाद बात करते हैं रेब्रिवेशन की। रेब्रिवेशन मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है कि रेब्रिवेशन क्या है, बिल्कुल इजी वे में मैंने आपको बताया है। सो रेपिटेशन होती है, मल्टीपल रिफ्लेक्शन होती है साउंड की, तो उस केस में हम उसको रेब्रिवेशन बोलते हैं। लेकिन ये जब ऑडिटोरियम में होती है, हॉल में होती है, बंद कमरे में होती है, कंप्रेशन जैसे फाइबर बोर्ड, सॉरी यहाँ पे कुछ अलग लाइन है। सो ऑडिटोरियम बड़े से हॉल में यहाँ पे जो रेब्रिवेशन होती है काफ़ी ज़्यादा वो साउंड जो है वो रिपीट करती है, उस चीज़ को रेब्रिवेशन कहा जाता है। लेकिन उस टाइम पे हमारे पास 17.2 मीटर का डिस्टेंस मिनिमम नहीं होता है, इसीलिए उसको रेब्रिवेशन कहते हैं। और साउंड को, उस साउंड को कवर करने के लिए, जैसे आपको पता है जब भी हम थिएटर के अंदर जाते हैं तो काफ़ी हाई साउंड में जो है, काफ़ी भारी आवाज़ में जो है वहाँ पे वो मूवी लगी होती है किसी भी थिएटर में। लेकिन जैसे ही अगर हम बाहर निकलें तो हमें अंदर की कोई भी साउंड वहाँ पे नहीं सुनाई देती। अगर हम दरवाजे पे भी खड़े हैं तो हमें अंदर का कुछ नहीं सुनाई देगा, या फिर अगर हम बाहर सॉरी अंदर खड़े हैं तो हमें बाहर का कुछ भी नहीं सुनाई देगा। तो इसका रीज़न ये है कि उस साउंड को जो है वो उन्होंने कंट्रोल किया होता है या फिर कवर किया होता है उसको एब्जॉर्ब करके। तो एब्जॉर्बिंग मटेरियल लगाए जाते हैं, जैसे फाइबर बोर्ड्स हैं, प्लास्टर्स हैं, उसके जो कर्टन्स हैं या फिर फ्लोर जितना भी उसका है वो सारे के सारे कॉटन के इसलिए लगाए जाते हैं क्योंकि, या फिर फाइबर के इसलिए लगाए जाते हैं ताकि उस साउंड को क्या कर सकें, वो एब्जॉर्ब कर सकें। उसके बाद बात करते हैं रेंज ऑफ हेयरिंग की। तो रेंज ऑफ हेयरिंग की बात करते हैं, इंपॉर्टेंट है ये। ह्यूमन बीइंग जो है ये हेयर करता है फ्रीक्वेंसी ट्वेंटी से ट्वेंटी, यहाँ पे सॉरी मिस्टेक है, यहाँ पे आपके पास एक और ज़ीरो और आएगी, सो ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्स यहाँ पे आएगा, ये ट्वेंटी किलो हर्ट्स आप बोल सकते हैं, तो उसको ऑडिएबल साउंड कहा जाता है। उसके बाद अगर ट्वेंटी हर्ट्स से कोई कम है तो उसको इंफ्रासोनिक कहा जाता है। एक पिक्चर के साथ मैं आपको इसको बताऊंगा। और अगर ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्स से अगर ज़्यादा है तो उसको अल्ट्रासोनिक साउंड जो है वो कहा जाता है। तीनों साउंड इम्पोर्टेंट है। यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं उसी के बारे में, यहाँ पे बताया गया है टाइप ऑफ साउंड के बारे में। ऑडिएबल साउंड जो है उसकी रेंज रहती है ट्वेंटी से ट्वेंटी किलो हर्ट्ज़ तक, और या इस पे जो है वो ह्यूमन बीइंग नॉर्मली जो है यहाँ यहाँ पे आते हैं। उसके बाद इन ऑडिएबल साउंड जिसको हम नहीं सुन सकते, एक ऐसी साउंड जो ट्वेंटी किलो हर्ट्ज़ से अबव हो, ट्वेंटी किलो हर्ट्ज़ से अबव हो, लेकिन इसको इन ऑडिएबल साउंड के साथ साथ अल्ट्रासोनिक साउंड का नाम भी दिया जाता है। यहाँ पे जैसे आपके पास ये बताया गया है, आ, ये जो ये एक टेबल आपके पास यहाँ पे बताया गया है, ट्वेंटी हर्ट्ज़ से ट्वेंटी किलो हर्ट्ज़ तक जो है वो मनुष्य सुन सकते हैं। ट्वेंटी किलो हर्ट्ज़ से अगर ज़्यादा चले जाएं तो उसको अल्ट्रासाउंड का नाम दिया जाता है, जिसमें मुख्य रूप से जो आता है वो हमारा बैट या चमगादड़ आती है। और अगर बिलो की बात करें, बिलो ट्वेंटी हर्ट्ज़ से बात करें तो उसको इंफ्रा साउंड या इन ऑडिएबल साउंड कहा जाता है, और उसमें मुख्य रूप से जो है वो हाथी यहाँ पे आते हैं। इसमें एक और हमारा जानवर आता है विच इज़ डॉग. डॉग का नाम इसलिए लिया है क्योंकि जो भी मिलिट्री इक्विपमेंट्स होते हैं जैसे कि माइंस हैं, उसकी फ्रिक्वेंसी भी काफ़ी कम होती है, तो उसको चेक करने के लिए पुलिस या जो Army होती है उनके पास होते हैं डॉग्स, कुत्ते, तो वो जो है उन फ्रिक्वेंसीज़ को भी सुन सकते हैं।
उसके बाद जो है बात करते हैं यूज़ ऑफ अल्ट्रासोनिक साउंड के बारे में। तो अल्ट्रासोनिक साउंड जो है वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है एग्ज़ाम्पल के लिए, क्योंकि ये cleaning object electro electronic component में इसका यूज़ किया जाता है। किसी भी चीज़ को क्लीन करने के लिए इसका यूज़ यूज़ किया जाता है। किसी मेटल ब्लॉक के क्रैक को डिटेक्ट करने के लिए भी अल्ट्रासोनिक का यूज़ किया जाता है। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल मेरे पास अगर कोई एक ऐसे बक्सा है, मेटल का कोई एक बक्सा है और यहाँ पे जैसे बीच में जो है वो हल्का सा क्रैक है, तो मैं इसको तोड़ के तो चेक नहीं कर सकता, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ से अल्ट्रासाउंड रेडिएशन जो है वो पास करवाऊँगा और लास्ट में मैं यहाँ पे देखूँगा कि मेरे पास कितनी अल्ट्रासोनिक साउंड जो है वो वापस निकल के आती हैं। जैसे मैंने आपको समझाने के लिए यहाँ पे बताया कि मैंने तीन अल्ट्रासोनिक रेज जो हैं वो यहाँ से फेंकी हैं, ये तो यहाँ से सीधी चली जाएगी, ये भी यहाँ से सीधी चली जाएगी यहाँ पे, लेकिन ये जो है ये इस क्रैक के साथ जो है वो स्ट्राइक कर जाएगी और लास्ट में ये वहाँ पे नहीं निकलेगी। तो जब ये तीन से हमें इसका रिज़ल्ट दो देगी तो हमें ये पता चल जाएगा कि कुछ रेडिएशन जो हैं वो कहीं ना कहीं पे जो है वो आ, किसी ना किसी होल या फिर क्रैक के साथ स्ट्राइक कर चुकी हैं। तो उसी से हम जो है वो मेटल के क्रैक्स को डिटेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद है use in ultrasound scanner. Hospitals जो मेडिकल साइंस में इसका यूज़ किया जाता है, जैसे फॉर एग्जांपल किडनी स्टोन को चेक करने के लिए या फिर न्यू बोन को चेक करने, न्यू बेबी बोन को चेक करने के लिए भी जो है वो उसकी चेकिंग के लिए जो है वो उसका अल्ट्रासाउंड का ही इस्तेमाल जो है वो किया जाता है। सो इम्पोर्टेंट है आपके लिए। उसके बाद बात करते हैं सोनार के बारे में। सो सोनार भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है। सोनार क्या है? सोनार की जो फुल फॉर्म होती है वो है साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। ये जो है वो शिप्स में, यहाँ पे जैसे आपको बताया गया है, शिप्स में इसका यूज़ होता है। तो एक ऐसी डिवाइस है जो अल्ट्रासोनिक वेव्स यूज़ करती है for measuring distance, direction and speed of under water object. तो सोनार का क्या क्या काम है? जो डिस्टेंस, डायरेक्शन और स्पीड ऑब्जेक्ट की मेज़र करती है, लेकिन कहाँ पे? वाटर के अंदर। वाटर के अंदर ऑब्जेक्ट की स्पीड, डिस्टेंस और डायरेक्शन को मेज़र करने के लिए सोनार का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ से क्या होता है, जैसे ये मेरी कोई एक शिप है, यहाँ से इसने ट्रांसमिट किया सबसे पहले, ये यहाँ पे रेडिएशन यहाँ पे भेजेगी, फिर इस ऑब्जेक्ट के साथ ये स्ट्राइक करेगी और वापस फिर इसको ये रिफ्लेक्ट करेगी। तो यहाँ पे जो है वो इसको क्लियरली जो है वो यहाँ से उसकी डायरेक्शन, डिस्टेंस और उसकी स्पीड के बारे में जो है वो पता चल जाता है। उसके बाद बात करते हैं ह्यूमन एयर के बारे में। The sound wave passes through the ear canal to a thin membrane is called eardrum. The eardrum vibrates. अब आपको पता ही है कि जो एयर हमारा ह्यूमन का कान है वो किस तरह आ, काम करता है। सबसे पहले जो है वो यहाँ पे हमारे पास साउंड आती है, ये डायरेक्ट हमारे इनर ईयर तक जाती है। सबसे पहले जैसे है आपके पास एयर ड्रम है, एयर ड्रम से ये यहाँ पे बाहर आउट एयर है जो बाहर का पोर्शन है, फिर एयर कैनल है। सबसे पहले एयर कैनल से होके एयर ड्रम में जाती है, जैसे जो फ़िल्टर जैसा काम है वो उसको फिल्ट्रेशन का काम करता है। फिर ये मिडल ईयर में जाती है, उसके बाद ये इनर ईयर में जाती है। तो मुख्य रूप से तीन इसके पार्ट होते हैं और इसके बाद ये जो है ये हमारे ब्रेन को शो करती है कि ये किस टाइप की साउंड है। अब मैं आपको एक और चीज़ यहाँ पे इंटरेस्टिंग सी बताता हूँ कि जो भी साउंड अगर आपने सुनी है वो उसकी सेंसेशन जो है वो आपको ईज़िली पता चल सकती है। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने एक गिलास जो है वो नीचे फेंका तो उसकी साउंड जो है वो आपने सुनी है। जैसे अगर कहीं पे भी अगर कोई गिलास गिरेगा, आपने मान लो नहीं देखा लेकिन आपको उसकी साउंड सुनाई दी, तब भी आपको वो पता चल सकता है कि वो जो साउंड है वो एक गिलास के गिरने की साउंड है। लेकिन अगर कोई एक ऐसी साउंड जैसे कोई एक म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट है जो आपने नहीं सुना है कुछ अलग जैसा, तो आप उसकी साउंड को नहीं पहचान सकते, तब उस केस में आपका जो है वो सारा का सारा काम रहता है आपके ब्रेन का। उसके बाद लास्ट में इसके ट्वेंटी प्लस मोस्ट इम्पोर्टेंट नोट्स की फॉर्म में वन लाइनर आपके लिए इम्पोर्टेंट पॉइंट आज हम डिस्कस करेंगे। सो uh, so, सबसे पहले है sound is a wave motion produce by vibrating source. Sound जो है एक वेव मोशन है और ये प्रोड्यूस होता है वाइब्रेशन सोर्स से। नेक्स्ट वन है material is necessary for the propagation of sound wave. एक मीडियम होना ज़रूरी है प्रोपेगेशन ऑफ साउंड के लिए, उसको ट्रांसमिशन के लिए। साउंड जो है वो एक लॉन्गिट्यूडनल वेव है और ये उसके डायरेक्शन के अलोंग जो है वो मूव करती है, मतलब पैरेलल फॉर्म में ये मूव करती है, इसलिए इसको लॉन्गिट्यूडनल बोला जाता है। और लाइट जो है वो उसके परपेंडिकुलर पर, उसके परपेंडिकुलर मूव करती है, इसलिए उसको ट्रांसवर्स वेव बोला जाता है। नेक्स्ट वन है a part of region of a longitudinal wave in which the density of particle of medium is higher than the normal density is called compression. अभी आपको बताया था कि कंप्रेशन क्या चीज़ है और उसके बाद आपको रेयरफैक्शन भी इसके बारे में बताया था। तो आप इसको जो है वो प्रॉपर वे से समझ सकते हैं कि कंप्रेशन क्या है। ये हाई प्रेशर के साथ होता है और फॉरवर्ड डायरेक्शन में होता है, लेकिन रेयरफैक्शन बैकवर्ड के साथ ये लो प्रेशर में काम करता है। नेक्स्ट वन है the point of maximum positive displacement on a transverse wave is known as crest. तो जैसे मान लीजिए मेरे पास कोई एक वेव है जो ऊपर की हाईएस्ट यहाँ पे जो इसकी पीक बनती है इनको क्रस्ट बोला जाता है और नीचे वाले पोर्शन को ट्रफ बोला जाता है। तो यहाँ पे बताया गया है मैक्सिमम पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट, ऊपर वाली चीज़ पॉजिटिव होती है और नीचे वाली जो है वो हमारे पास नेगेटिव होती है। सो जो मैक्सिमम नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट आती है जो नीचे की तरफ बनती है, ये नेगेटिव जो है यहाँ पे जो इसकी ये वाली चीज़ है मैक्सिमम तक ये लेके जाएगी, इसको ट्रफ का नाम दिया जाता है। नेक्स्ट वन है a wave is short duration which is confirm, uh, sorry, uh, confined to a small portion of a medium at given time is called pulse. So छोटी ड्यूरेशन के लिए जब हमारी कोई वेव जो है वो ट्रैवल करती है किसी मीडियम के लिए, जैसे हम क्या करते हैं पानी के अंदर पत्थर फेंकते हैं, जैसे मेरे पास ये पूरा तालाब है, ये यहाँ यहाँ तक तालाब है, मैंने यहाँ पे पत्थर फेंका तो उसकी वेव्स कैसे बनेंगी, बिल्कुल धीरे से अगर पत्थर फेंका ऐसे करके तो उसकी वेव ऐसे करके बनेंगी, यहाँ तक यहाँ तक जाएंगी। लेकिन अगर कोई बड़ा पत्थर फेंक दूंगा तो उसकी वेव काफ़ी बाहर तक निकलती चली जाएंगी। तो उसी को जो है शॉर्ट वेव्स को जो है वो पल्सेस का नाम दिया गया है। नेक्स्ट वन है the maximum displacement of a particles of the medium from their mean position during the propagation of a wave is known as amplitude of the wave. अब एम्पलीट्यूड क्या है, जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट आता है किसी भी वेव का पॉजिटिव के केस में और नेगेटिव के केस में, उस केस, उस केस में उस चीज़ को एम्पलीट्यूड का नाम दिया जाता है। और एम्पलीट्यूड के बेसिक यूनिट होते हैं मीटर, और इसके डेंसिटी और प्रेशर के साथ यूनिट जो हैं वो सेम रहते हैं। नेक्स्ट वन है the distance travel by a wave in 1 second is called wave velocity. It depends upon the nature of medium through it passes. So important line है कि वेव वेलोसिटी क्या है, जो वेव हमारे 1 सेकंड में ट्रैवल करती है, जितना भी उसने डिस्टेंस ट्रैवल किया है उसको वेव वेलोसिटी का नाम दिया जाता है, और ये डिपेंड करती है बेसिकली उस, अ, मीडियम के नेचर के ऊपर। नेक्स्ट है the speed of sound depends on the nature and the temperature of the transmitting medium. ये अभी आपको बता दिया कि वेलोसिटी को जो है वो कई बार स्पीड का नाम भी देते हैं, क्योंकि आपको पता है rate of change of speed is known as velocity. So जो स्पीड के बारे में बात कही वही सेम चीज़ जो है वो वेलोसिटी के लिए भी लाई करेगी। सो साउंड डिपेंड्स जो है वो उसके उस नेचर के ऊपर भी उसके डिपेंड करती है और साथ में टेम्परेचर के ऊपर भी डिपेंड करती है। नेक्स्ट वन है sound travels fast in solid than air. सबसे जल्दी जो ट्रैवल करती है साउंड वो करती है किसी सॉलिड में, उसके बाद आता है गैसेस में, और उसके बाद लास्ट में आता है लिक्विड, सॉरी सबसे पहले आता है सॉलिड, फिर उसके बाद आता है लिक्विड, और उसके बाद आता है गैस की फॉर्म। नेक्स्ट वन आता है the distance between two consecutive compression और two consecutive rarefaction is called the wavelength. अब एक और डेफिनेशन यहाँ पे निकल के आई, वेवलेंथ मैंने आपको बताया था जो मैक्सिमम पीक हमारे ऊपर ऊपर के निकल के आते हैं या क्रस्ट क्रस्ट के बीच का डिस्टेंस जो है उसको वेवलेंथ बोला जाता है। लेकिन एक और डेफिनेशन निकल के आई, जो, जो दो कंसेक्यूटिव कंप्रेशन है या दो कंसेक्यूटिव रेयरफैक्शन है उनके बीच का जो डिस्टेंस आता है उसको भी वेवलेंथ का नाम दिया जाता है। नेक्स्ट आपको बता दिया है फ्रीक्वेंसी जो है वो number of oscillation per second होती है। टाइम टेकन आपको बताया है कंप्लीट वन साइकिल होने के लिए जितना टाइम उसको लगेगा उसको टाइम पीरियड का नाम दिया जाता है। <clears throat> नेक्स्ट वन है how the brain interprets the frequency of emitted sound is called pitch of the sound. ये भी आपको बताया था कि पिच क्या चीज़ होती है। सो पिच जो है, सो पिच जो है वो हमारी फ्रीक्वेंसी के साथ डायरेक्टली डिपेंड करती है। अभी मैंने आपको हाल ही में बताया था। उसके बाद लाउडनेस जो होगी वो डिग्री होती है सेंसेशन ऑफ साउंड की। अगर लाउडनेस इंक्रीज़ करी, अ, करेगा तो हमारी, अ, एम्पलीट्यूड भी इंक्रीज़ करेगा। उसके बाद जो है sound properties such as pitch, loudness and qualities are determined by the corresponding wave properties. Sound की प्रॉपर्टीज़ जो हैं जैसे कि पिच है, लाउडनेस है, क्वालिटी है, ये सारी प्रॉपर्टीज़ जो हैं ये वेव प्रॉपर्टीज़ को डिटरमिन करने में हेल्प करती है। इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पे लिखी गई है। नेक्स्ट वन है sound gets reflected and follows the same law as the reflection of light. So sound जो है वो रिफ्लेक्ट करती है साउंड और सेम फिनोमिना जो है लाइट का रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के लिए वो सेम लॉ जो है उसको वो ये फॉलो करती है। सो नेक्स्ट वन है साउंड जो है वो ऑलवेज रेपिटेशन करती है और उसी चीज़ को रेब्रिवेशन बोला जाता है। कई बार उसको जो है वो इको का नाम भी, अ, दे दिया जाता है, अभी मैंने आपको बताया था। और, अ, इको जो है वो किसी लार्ज एरिया के लिए होता है या फिर, अ, large and hard, uh, hard obstacle के लिए होता है, और, अ, जो हमारा रेब्रिवेशन है वो किसी स्मॉल एरिया के लिए होता है। उसके बाद ऑडिएबल जो रेंज है वो 20 से 20 किलो हर्ट्ज़ तक रहती है। नेक्स्ट वन है the amount of sound energy passing each second through unit area is called intensity of sound. सबसे इंपॉर्टेंट लाइन निकल के आई है the amount of sound passing each second through unit area. एक यूनिट एरिया में पर सेकंड के अकॉर्डिंग जितनी भी साउंड जो है वो पास होती है उसको इंटेंसिटी ऑफ साउंड बोला जाता है। लेकिन अगर बेसिकली इंटेंसिटी की बात करें तो उसका फॉर्मूला होता है power per unit area. Intensity को अगर आपने बेसिक अपने फिनोमिने से अंडरस्टैंड करना है तो इंटेंसिटी को आप समझ सकते हैं एक ब्राइटनेस की फॉर्म में। जैसे फ़ोन की ब्राइटनेस होती है उसकी पावर इंक्रीज़ करेंगे तो उसका एरिया जो है वो पावर के साथ इंक्रीज़ करेगा, मतलब उसकी पावर जो है वो इंक्रीज़ हो जाएगी। तो उसको आप बिल्कुल अंडरस्टैंड करने के लिए जो है उसको ब्राइटनेस का नाम दे सकते हैं। अ, नेक्स्ट वन है, अ, साउंड Of frequency less than twenty hertz is known as infrasound और ग्रेटर जब होगी तो उस उस केस में इसको बोला जाता है ultrasound. Ultrasound has many medical and industrial application. अभी आपको बताया था कि अल्ट्रासाउंड का काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है, मेडिकल इंडस्ट्री में होता है, क्रैक्स को चेक करने के लिए किया जाता है। उसके बाद जो हमारा स्टेथोस्कोप होता है उसमें रेब्रिवेशन का जो है वो उसमें इस्तेमाल किया जाता है। एक अलग लाइन है आपके लिए। नेक्स्ट वन है सोनार। तो सोनार की फुल फॉर्म है साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग और ये हमारा वर्क करती है on the principle of reflection of sound wave. Important line है, the sound tech sorry the sonar technique is use to determine the depth of the sea and locate under water hills, valleys, submarines, iceberg, sinking ships etcetera. So sonar techniques जो है वो वाटर के केस में जो है वो सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती है, जो कि डिटरमिन करती है उसकी डेप्थ के बारे में, उसकी डायरेक्शन के बारे में और उसके डिस्टेंस के बारे में। सो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। कंप्लीट साउंड का चैप्टर जो है वो मैंने आपके सामने जितना जितना यहाँ से हो, पॉसिबल हो पाया था उतना मैंने आपको यहाँ पे ट्राई किया है कंप्लीट करवाने की। नेक्स्ट जो इसका टॉपिक रहेगा वो आपका साउंड के एमसीक्यूज़ रहेंगे। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि जितने भी हमारे नेक्स्ट चैप्टर हैं उसके लिए डायरेक्ट एमसीक्यू की फॉर्म ही आपके लिए रह, अ, सही रहेगी या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में भी उसको समझना है। तो अगर आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे तभी नेक्स्ट वीडियो जो है वो डिस्क्रिप्शन के साथ आएगी, नहीं तो डायरेक्ट आपको जो है वो एमसीक्यू की ही फॉर्म जो है वो मैं लेके आऊँगा। सो जल्दी से आपको कमेंट यहाँ पे बताना है। आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ ज़रूर जुड़ें जिसमें आपको डे टू डे के PDF, study materials, HP G के नोट्स, इंडिया जी के नोट्स और Army से रिलेटेड जितनी भी अभी तक हमारी यूट्यूब के ऊपर जो क्लासेस चली हैं ऑनलाइन उसकी सभी की सभी सॉल्यूशन के साथ आपको free of cost PDF provide करवाई जाती है। साथ में Army से रिलेटेड जितना भी फ्री मटेरियल है वो भी आपको प्रोवाइड करवाया जाता है और इस वीडियो की पीडीएफ भी या इस साउंड चैप्टर की पीडीएफ भी आपको व्हाट्सएप या फिर टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएगी। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप यहाँ पे क्लिक करके हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं या यहाँ यहाँ पे आपके सामने जो नंबर दिया गया है यहाँ से भी आप हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। सो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। मिलेंगे जल्दी ही इसके नेक्स्ट पार्ट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।